Hello friends, welcome in my YouTube channel radiology technical. Friends, आज का हमारा टॉपिक है Toe radiography. फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में अपन टो का AP व्यू x-ray और टो का एक्सियल व्यू x-ray के बारे में डिटेल्स में जानेंगे। मतलब अंगूठे का AP व्यू x-ray और एक्सियल व्यू x-ray कैसे करते हैं, यह अपन डिटेल्स में जानेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले आप radiology technical चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो आइए जानते हैं Toe radiography के बारे में। Toe radiography मतलब पैर का जो अंगूठा होता है उसकी रेडियोग्राफी कैसे करते हैं, यह अपन आज इस वीडियो में जानेंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले अपन टो की एनाटॉमी के बारे में जानते हैं। Toes are the digits of the foot, मतलब पैर का जो अंगूठा होता है वह फुट का एक डिजिट्स या अंग होता है। मतलब टो फुट का ही एक पार्ट होता है। The toe is also known as the hallux and great toe, मतलब फुट के टोई को अपन हॉलक्स और ग्रेट टो के नाम से भी जानते हैं। The great toe has two phalanges, proximal and distal phalanges. मतलब ग्रेट टो में या अंगूठे में दो फैलेंजेस होते हैं, एक प्रॉक्सिमल फैलेंजेस और दूसरा distal phalanges. The remaining toes have proximal, middle and distal phalanges. मतलब अंगूठे के अलावा जो फैलेंजेस या अंगुलियां होती है उनमें प्रॉक्सिमल फैलेंजेस, मिडल फैलेंजेस और डिस्टल फैलेंजेस होती है, जबकि टो में दो फैलेंजेस ही होती है, प्रॉक्सिमल और distal phalanges. Toe movement is generally flexion and extension, मतलब टो में कुछ जनरली मूवमेंट भी होते हैं जैसे फ्लेक्शन और Extension. फ्रेंड्स, इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि यह हमारे फुट का टो होता है। इस टो के दो पार्ट होते हैं, एक प्रॉक्सिमल फैलेंजेस और सेकंड है डिस्टल फैलेंजेस। और फ्रेंड्स, फुट की जो बाकी की फैलेंजेस होती है उनमें तीन पार्ट होते हैं, प्रॉक्सिमल, मिडल और डिस्टल फैलेंजेस। फ्रेंड्स, टो का फर्स्ट नंबर व्यू है toe AP view x-ray. Friends, सबसे पहले इसकी इंडिकेशन के बारे में जानते हैं, मतलब यह व्यू क्यों किया जाता है। फर्स्ट नंबर है सस्पेक्टेड फ्रैक्चर, मतलब टो या अंगूठे में कोई सस्पेक्टेड फ्रैक्चर होने पर। सेकंड है टो में डिसलोकेशन होने पर। थर्ड नंबर है डिफॉर्मिटी, मतलब टो में कोई विकृति होने पर। फोर नंबर है टो गाउट, मतलब अंगूठे में कोई गठिया नामक बीमारी होने पर। फाइव नंबर है जनरल टो पेन, मतलब अंगूठे में कोई जनरल पेन होने पर। सिक्स नंबर है फॉरेन बॉडीज, मतलब टो में कोई फॉरेन बॉडी को देखने के लिए।
और लास्ट है अदर पैथोलॉजीज, मतलब अन्य कोई किसी प्रकार की कोई पैथोलॉजीज को देखने के लिए अपन टो का AP व्यू x-ray करते हैं। तो फ्रेंड्स, इन सभी कंडीशंस के लिए अपन टो का AP व्यू x-ray करते हैं। फ्रेंड्स, अब हम कॉन्ट्रा इंडिकेशन के बारे में जानते हैं, मतलब टो का AP व्यू x-ray कब नहीं करना चाहिए। सस्पेक्टेड प्रेगनेंसी, मतलब फीमेल पेशेंट में अगर कोई सस्पेक्टेड प्रेगनेंसी है तो अपन यह व्यू नहीं करते हैं। और फ्रेंड्स, कभी-कभी अगर एक्सरे करने की ज़रूरत हमें पड़ भी जाए तो फीमेल के एब्डोमेन पर लेड शील्ड का यूज करके अपन यह एक्सरे कर सकते हैं। नेक्स्ट है patient preparation. All radio opaque metal items should be removed from the area of examination. मतलब जिस पार्ट का अपन एक्सरे कर रहे हैं उस एरिया में सभी रेडियो ओपेक या मेटल आइटम्स को रिमूव कर देना चाहिए, जिससे एक्सरे में आर्टिफैक्ट नहीं आता है। फ्रेंड्स, अब हम पेशेंट पोजीशन के बारे में जानते हैं, मतलब टो के AP व्यू x-ray के लिए पेशेंट की पोजीशन हम कैसे लगाते हैं। The patient is seated on the x-ray table, मतलब टो के AP व्यू के लिए पेशेंट को सबसे पहले एक्सरे टेबल पर बैठाया जाता है। The affected foot and leg should rest on the table, मतलब अफेक्टेड फुट और लेग को एक्सरे टेबल पर रेस्ट पोजीशन में रखना चाहिए। The affected knee is flexed, मतलब अफेक्टेड नी को फ्लेक्स्ड करना चाहिए, मतलब जिस टो में या जिस फुट में प्रॉब्लम हो उस पैर के नी जॉइंट को थोड़ा सा मोड़ना चाहिए। The cassette is placed under the affected toes, मतलब जिस फुट के टोज में प्रॉब्लम होती है उसके नीचे कैसेट को रखा जाता है। The plantar surface of the toes is in contact with the cassette, मतलब फुट के टो का प्लांटर सरफेस कैसेट के कांटेक्ट में रहना चाहिए। मतलब फुट और टो का जो प्लांटर सरफेस होता है वह कैसेट के अच्छी तरीके से कांटेक्ट में होना चाहिए। The patient leg is supported to makes him immobilise, मतलब पेशेंट का लेग एक जगह स्थिर रहे, इसके लिए अपन पेशेंट के लेग को सपोर्ट भी दे सकते हैं। फ्रेंड्स, इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि टो के एक्सरे के लिए यह एकदम प्रॉपर पोजीशन होती है। इस पोजीशन के लिए पेशेंट के नी को फ्लेक्स्ड करना चाहिए और पेशेंट के फुट का जो प्लांटर सरफेस होता है वह कैसेट के कांटेक्ट में होना चाहिए। फ्रेंड्स, अब हम सेंट्रल रे की बात करते हैं, मतलब एक्सरे बीम का सेंटरिंग पॉइंट कहाँ होना चाहिए। The vertical ray is used, मतलब टो के AP व्यू के लिए वर्टिकल एक्सरे बीम का यूज किया जाता है। The x-ray will be centred to the third metatarsophalangeal joint. मतलब टो के AP व्यू के लिए एक्सरे बीम का centering point third metatarsophalangeal joint पर दिया जाता है। फ्रेंड्स, इस डायग्राम में आप देख भी सकते हैं कि अपन इस पॉइंट पर एक्सरे बीम का सेंटरिंग पॉइंट देते हैं। अब हम गोनाडल शील्डिंग की बात करते हैं। It should be employed for protection for scattered radiation according to the department policy. मतलब रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट की पॉलिसी के अकॉर्डिंग पेशेंट के गोनाड्स को स्कैटर रेडिएशन से बचाने के लिए पेशेंट के गोनाड्स पर लेड शील्ड लगाना चाहिए, मतलब पेशेंट के गोनाड्स को प्रोटेक्ट करना चाहिए। नेक्स्ट है collimation. The beam is collimated includes the metatarsal and phalanges. मतलब टो के एक्सरे के लिए एक्सरे बीम को कॉलिमेटेड करना चाहिए और इसमें मेटाटार्सल और फेलेंजेस इंक्लूड होने चाहिए। नेक्स्ट है इमेज रिसेप्टर साइज या कैसेट साइज। फ्रेंड्स, टो के AP व्यू एक्सरे के लिए अपन एट इंटू टेन इंच का कैसेट साइज यूज करते हैं। Depending on the size of body parts, मतलब कैसेट का साइज बॉडी पार्ट्स के साइज पर भी डिपेंड करता है। नेक्स्ट है orientation of image receptor. Friends, यह लैंडस्केप होना चाहिए और इसमें लेड डिवाइडर का यूज करके अपन दो प्रोजेक्शन ले सकते हैं। नेक्स्ट है marker. Place right and left appropriate marker on the cassette. मतलब कैसेट पर राइट या लेफ्ट मार्कर लगाना चाहिए जिससे हमें एनाटॉमिकल साइट का पता चल सके। नेक्स्ट है एक्सपोजर फैक्टर। फ्रेंड्स, टो के AP व्यू के लिए अपन 45 से 50 केवीपी और 4 MAS का यूज करते हैं। और friends, exposure factor body part की थिकनेस और इंटेंसिफाइंग स्क्रीन की स्पीड पर भी डिपेंड करते हैं। नेक्स्ट है FFD, मतलब focal to film distance. Friends, यह 100 सेंटीमीटर होनी चाहिए। नेक्स्ट है बक्की या ग्रिड। फ्रेंड्स, इस व्यू में बक्की की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। फ्रेंड्स, इस डायग्राम में आप जो एक्सरे देख रहे हैं यह हमें टो के AP व्यू में प्राप्त होता है। फ्रेंड्स, हमारा सेकेंड नंबर प्रोजेक्शन है toe axial view x-ray. Friends, इस प्रोजेक्शन को अपन टंगेंशियल हॉली मेथड भी कहते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले अपन इस प्रोजेक्शन के पेशेंट पोजीशन के बारे में जानते हैं। The patient is seated on the x-ray table. मतलब टो के एक्सियल व्यू के लिए अपन सबसे पहले पेशेंट को एक्सरे टेबल पर बैठाते हैं। The affected foot and leg should rest on the table. मतलब पेशेंट के अफेक्टेड फुट और लेग को रेस्ट पोजीशन में रखना चाहिए।
The leg is extended, मतलब जिस फुट के टो में प्रॉब्लम होती है उस फुट के लेग को एक्सटेंडेड पोजीशन में रखना चाहिए। मतलब जो लेग बोन होती है वह फैली हुई एकदम सीधी होनी चाहिए। The cassette is placed under the affected ankle, मतलब जिस फुट में प्रॉब्लम होती है उसके अफेक्टेड एंकल के नीचे कैसेट को रखा जाता है। The great toe should be dorsiflexed with the help of bandage, मतलब पैर के टो को या अंगूठे को एक बैंडेज या पट्टी की सहायता से पीछे की ओर मोड़ना चाहिए। मतलब फुट की जो अंगुलियां होती है उसमें एक पट्टी लगाई जाती है और उस पट्टी को पेशेंट अपनी ओर खींचता है। The plantar surface of the should at 75 degree with the image receptor, मतलब टो का जो प्लांटर सरफेस होता है वह इमेज रिसेप्टर से 75 डिग्री पर होना चाहिए। और फ्रेंड्स, पेशेंट के लेग को एक जगह है स्थिर रखने के लिए अपन लेग बोन के नीचे सपोर्ट भी दे सकते हैं। फ्रेंड्स, इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि यह एक्सियल व्यू के लिए प्रॉपर पोजीशन होती है। इसके लिए अपन लेग बोन को एक्सटेंडेड पोजीशन में रखते हैं और पेशेंट के पैर की जो अंगुलियां होती है उसमें बैंडेज या पट्टी की सहायता से पेशेंट की अंगुलियों को पीछे की तरफ मोड़ा जाता है। और जो टो का प्लांटर सरफेस होता है वह इमेज रिसेप्टर से 75 डिग्री पर होना चाहिए। फ्रेंड्स, अब हम सेंट्रल रे की बात करते हैं। The vertical ray is used, मतलब टो के एक्सियल व्यू में अपन वर्टिकल एक्सरे बीम का यूज करते हैं। The x-ray will be centred over the first metatarsophalangeal joint, मतलब टो के एक्सियल व्यू में एक्सरे बीम का centering point first metatarsophalangeal joint पर दिया जाता है। फ्रेंड्स, आप इस डायग्राम में भी देख सकते हैं पेशेंट के फुट पर इस पॉइंट पर हम एक्सरे बीम का सेंटरिंग पॉइंट देते हैं। और फ्रेंड्स, इस सेकंड वाले एक्सरे में भी आप देख सकते हैं कि यह हमें टो के एक्सियल व्यू में प्राप्त होता है। तो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक यहीं कंप्लीट होता है। फ्रेंड्स, अगर आपको आज का यह वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, शेयर और radiology technical चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और फ्रेंड्स, अगर आपको और भी पार्ट्स की रेडियोग्राफी जाननी है तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।